हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे अपने इस यूट्यूब चैनल मैजिक मोमेंट में हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, ये मेरा पहला ब्लॉग है, तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग मेरा पूरा सपोर्ट करेंगे और मुझे आगे तक लेके जाएंगे। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि वैसे आप लोगों को थंबनेल पे देख के पूरा पता चल गया होगा कि ये वीडियो किस टॉपिक पे बनने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, ये पूरी सही बात है कि मेरा पैर टूट गया है। तो ये पैर कैसे टूटा है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैं इलाहाबाद में रह के प्रिपरेशन करता था और मैं जेईई की तैयारी करता था, और ये पैर टूटने का कारण भी एक तरफ से यही हो सकता है, क्योंकि मैं BSF SI JE का फॉर्म अप्लाई किया था जिसमें मेरा सिलेक्शन हो चुका था प्री के लिए, और उसके बाद मेरी फिजिकल होने वाली थी। तो दोस्तों, मैं काफ़ी दिनों से, लगभग एक महीने से running कर रहा था इलाहाबाद ग्राउंड में, और मैं काफ़ी अच्छी running कर रहा था स्टार्टिंग में, लेकिन एक वीक या लग नियर अबाउट टू वीक के बाद मेरे knee pain होने लगे थे और shin pain भी होने लगा था और बहुत प्रॉब्लम भी हो रही थी, लेकिन तब भी मैं उसको फेस करके running करते गया, running करते गया। और एक दिन ऐसा आ गया कि वो मेरी डेट जो थी फिजिकल की वो भी पास आ गई। तो दोस्तों, मैं अपने डेट एक दिसंबर 2022, जो कि शायद मुझे कभी भी ना भूले, क्योंकि उसी दिन मेरा पैर जो है वे टूट गया था running करते करते। तो दोस्तों, मैं एक दिसंबर 2022 को गुड़गांव हरियाणा में bsf कैंप में पहुंच गया। तो दोस्तों, वहां पहुंचने के बाद पहले तो हम लोग का डीबी हुआ, फिर उसके बाद हाइट, फिर उसके बाद चेस्ट, फिर उसके बाद वेट, सारा कुछ मेरा ओके था। लेकिन जैसे ही हम लोग को पूरे ग्रुप में बांट बांट कर bsf वालों ने अपने गाड़ी से running जहाँ से स्टार्ट होती है वहाँ पास ले जाके उन्होंने छोड़ा, और फिर वहाँ से running स्टार्ट होने वाली थी। और जब सारे बंदे वहाँ पास इकट्ठे हो गए, फिर उसके बाद वहाँ से running का दौर जो है चालू होता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं दोस्तों कि मेरा पैर वाकई में टूट चुका है और मुझे प्लास्टर भी काफ़ी लंबा मुझे प्लास्टर बंधा हुआ है, जैसा कि आप लोग काफ़ी अच्छे तरीक़ों से देख पा रहे हैं। तो दोस्तों, मैं हाँ यहाँ था कि जैसे ही मेरा bsf कैंप में हम लोग वहाँ पास running करने के लिए स्टार्ट हो गए थे, और जैसे ही running स्टार्ट होती है दोस्तों, मैं नियर अबाउट थ्री या साढ़े थ्री मिनट लगभग दौड़ चुका था। फिर उसके बाद अचानक से एक टर्न आता है जिसमें मेरा पैर जो है वो एक कट से बोल जाता है, तो मैं वहीं पास तुरंत गिर जाता हूँ और मैं मेरी running भी नहीं पूरी हो पाती है। फिर वहीं पास एक bsf के जवान थे जिन्होंने मुझे उठाया। फिर पीछे से bsf वालों की एम्बुलेंस भी आती है। बहुत लोग running किए होंगे, अच्छे से जानते होंगे, आर्मी की या आईटीबीपी, bsf और बहुत सारी ऐसी आर्मी की रनिंग बहुत लोगों ने की होगी तो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि रनिंग के पीछे जिस बंदे के जितने बंदे दौड़ते हैं उनके पीछे एक एंबुलेंस होती है, वो भी चलती है साथ साथ में, ताकि किसी भी बंदे को कोई प्रॉब्लम हो तो वो एंबुलेंस में तुरंत उनको बैठा के तुरंत हॉस्पिटल ले जाया जा सके। तो वैसा इसी सेम जो है मेरे साथ भी हुआ था। फिर वहाँ पास मुझे उस गाड़ी में बैठाया गया, फिर वहाँ से तुरंत मुझे गुड़गांवा सेक्टर आठ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ले गया गया। लेकिन bsf वालों ने बहुत अच्छी अच्छा काम किया था, ये मैं उनकी सराहना करूँगा कि काफ़ी अच्छा काम किया था उन्होंने। और अपने साथ एक आदमी भी भेजा था उन्होंने, और जब तक मेरा कोई रिलेटिव नहीं आया था तब तक उन्होंने आ, मेरा साथ नहीं छोड़ा था, मतलब मेरे साथ कंटिन्यू खड़े थे वहाँ पास। मेरा एक्सरे भी कराया था, बाकी अदर इलाज भी कराया था। तो यही सब एक छोटा सा टॉपिक था दोस्तों। और उसके बाद फिर मैं वहाँ से, मुझे नहीं समझ में आया, तो फिर मेरी दीदी हैं वहीं गाज़ियाबाद में रहती हैं, जिनके सपोर्ट से मैं वहाँ से निकल कर दिल्ली एम्स में चला गया। फिर वहाँ पास मेरा काफ़ी अच्छा इलाज भी हुआ। और जबकि सिविल हॉस्पिटल में मुझे सब ऑपरेट करने वाले थे, मतलब मुझे मेरा ऑपरेशन करने वाले थे नेक्स्ट डे, लेकिन जैसे मैं एम्स में पहुँचा तो उन्होंने, जो डॉक्टर हैं वहाँ के, उन्होंने इसका एक्सरे किया पहले, फिर उसके बाद रिपोर्ट देखी तो उन्होंने ये कहा कि नहीं, ये तो ऐसे ही अभी तो यंग बॉय है, तो नॉर्मली ऐसे ही प्लास्टर करने पे ही सही हो जाएगा, तो ऑपरेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद मेरा प्लास्टर चढ़ा। फिर उसके बाद एक तो दोस्तों मेरा जैसे ही पैर टूटा था, इसमें से छोटी सी पतली सी एक हड्डी भी, मुझे लगता है कि छोटी वाली जो हड्डी है पूरी तरह से टूट चुकी थी। मतलब ऐसे हड्डी होती है वो बीच से आधे से टूट गई थी और हल्की सी चमड़े से बाहर भी आ गई थी। तो यही सब बात है। और फिर वहाँ पास मेरा प्लास्टर चढ़ गया, अच्छे से सक्सेसफुल रहा दोस्तों। और यही सब है। तो आज मैं काफ़ी दिन के बाद ऐसे ही घर में बैठे बैठे सोचता रहा कि मैं क्या करूँगा, क्या करूँ या क्या ना करूँ। अभी मुझे काफ़ी समय लगेगा अभी ठीक होने में। और मैं पढ़ाई तो करता ही हूँ साइड में दोस्तों, लेकिन सोचा कि एक थोड़ा सा कुछ यूट्यूब पे वीडियो ही बनाया जाए अपने बारे में, और कुछ आगे चल के शायद मैं और अच्छा आप लोग के लिए, जिससे आप लोग को अच्छा लगे, मैं कुछ ऐसी वीडियो बनाऊं। तो प्लीज़ दोस्तों मुझे सपोर्ट एंड लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। और मैं जल्दी जाने वाला हूँ। अब तो मेरी दवा शायद यहाँ से हो रही है, अब तो मेरी दवा यहाँ B H U Banaras trauma centre से हो रही है। तो अब मेरा कुछ दिनों में प्लास्टर भी कटने वाला है। तो I hope दोस्तों सब कुछ ओके रहे। Thank you and please support me, subscribe this channel.